इसमें कोई शक नहीं है कि बॉलिवुट अभी नेत्रियों का ड्रेसिंग स्टाइल यूनिक और स्टाइलिश होता है इसले ही लड़किया इनके स्टाइल को कॉपी करती है वही कई बार एक्ट्रिसिस कुछ ऐसे कपड़े पहन लेती है जुन्हें हम पहनना तो दूर देखकर ही शर्मिन्दा हो जाए अवर्ड फंक्शन या फिर किसी इविंट में कई बार एक्ट्रिस इतने बोल्ड कपड़े पहन कर आती है कि बाद में उन्हें खुद लोगों के सामने शर्मिन्दा होना पड़ता है मलाइका अरोडा इस लिस्ट में सबसे पहला नाम मलाइका अरोडा का है ये मोहतरमा तो कई बार अपनी बोल्डिनेस को लेका ट्रॉल भी हो चुकी है एक इवेंट में मलाइका तीन पीस सूट में दिखी थी लेकिन इस सूट कनेक इतना ज़ादा डीप था क्योंकि अपर बॉडी कुछ ज़ादा ही फ्लॉंट हो रही थी बाद में मलाइका खुद अपने कपड़ों को मीडिया के सामने ठीक करती कोई दिखाई दे रही थी दिपिका पदुकोर अब बात कर लेते हैं दिपिका पदुकोर की दिपिका भी बोल्डनेस दिखाने में पीछे नहीं हटती इनकी golden dress को ही देख लीजे दिपिका की ये golden dress का गला इतना जादा डीप था कि कोई देखकर ही शर्मा चाए दिपिका ने ये dress पहन तो ली लेकिन बार-बार उसे ठीक करती दिखी वही एक्ट्रस की dress इतनी जादा fit थी कि उनका चलना मुश्किल हो गया था प्रियंका चोपरा देशी गरल प्रियंका चोपरा हॉलिवुड में भी अच्छा नाम कमा रही है तो उनका हॉलिवुड फेशन को कॉपी करना तो बनता ही है एक बार प्रियंका पती निक के साथ स्पॉट हुई थी इस दुरान प्रियंका ने इतनी जादा बोल्ड ड्रेस पहनी थी कि शायद यू कोई इससे पहन कर घर से बाहर निकलना पसंद करे map प्रियंका ने वाइट कलर की ड्रेस पहनी थी जिसमें उनकी पूरी बौडी फ्लॉंट हो रही थी निया शर्मा बोलनेस के मामले में निया भी किसी से कम नहीं है निया की सिलवर ड्रेस को ही देख लीजे एक अवर्ड फंक्शन में इस सिलवर ड्रेस पहन कर पहुची निया पूरे एवन्ट में अपनी ड्रेस को हाथू से छिपाते हुए दिखाए दी थी वैसे तो सोनम कपूर को बॉलिवूड की फेशनिस्टा कहा चाता है लेकिन ये मैडम भी कई बार अपनी ड्रेस को लेकर ट्रोल हो चुकी है सोनम कपूर की ये ब्लेक ड्रेस काफी चर्चा में रही थी सोनम की ड्रेस बैक और फ्रंट से कुछ ज़ादा ही बोल्ड थी यामी गौतम यामी गौतम वैसे तो बोल्ड ड्रेस में कम ही दिखाई देती हैं लेकिन एक बार इन्हें इवेंट में ब्लेक ड्रेस में स्पोट किया गया था यामी अपनी ड्रेस में कमफोटेबल नहीं दिखाई दे रही थी वो बार बार अपनी ड्रेस ठीक करती दिख रही थी आपका इनके लोग के बारे में क्या खयाल है? हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले करना ना भूले